नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं धर्मा सन्मार्ग। आज हम बात करेंगे हींग की। हींग हर किसी के घर में होता है, आप खाने में यूज करते होंगे। जितना ज़्यादा स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है हींग, उतना ही ज़्यादा भाग्य को चमकाने के लिए भी कारगर उपाय किए जाते हैं इसके। और हींग का प्रयोग कर लेने से आप किसी और चीज़ का प्रयोग करने की आपको आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। देखिए, हींग की जो तीखी खुशबू है, गंध है, ये जीवन के तमाम परेशानियों को दूर करेगा। वैसे तो आप सभी के घर में हींग होगा ही, कभी दाल भगाड़ते होंगे, कभी सब्जियों में डालते होंगे। जितना अच्छा इसका टेस्ट है, उतना ही जीवन को खूबसूरत कर देता है हींग। कैसे और कौन सा प्रयोग करें कि आपके शत्रु विरोधी शांत रहें, आइए जानते हैं। तो आज हम चुटकी भर हींग का एक ऐसा प्रयोग बताएँगे जो आपके जीवन के तमाम परेशानियों को समाप्त कर देगा। देखिए, हींग आप खाने में यूज करते होंगे, बहुत सारे लोग नहीं भी यूज करते हैं क्योंकि तीखा खाना यानी कि तीखे गंध वाला खाना इन्हें पसंद नहीं, कोई बात नहीं। लेकिन आज जो हम आपको हींग का टोटका बताएँगे वो आपको माला माल कर जाएगा। ऊपरी नज़र से, बलाओं से, तांत्रिक क्रियाओं से, नज़र दोषों से बचाए रखेगा। कई बार क्या होता है, आप कर्जों में फंस जाते हैं, धन नहीं आता, आप कर्ज ले तो लेते हैं पर वापस नहीं कर पाते। कुछ समय दे रहे हैं लेकिन बाद में आप एकदम से नहीं दे पा रहे हैं, अब उसका इंटरेस्ट बढ़ रहा है, आप परेशान हैं, क्या करेंगे? तो ऐसे में एक छोटा सा काम करें, एक छोटी सी डिब्बी हींग का खरीद कर ले आएँ। नियमित रूप से चुटकी भर या उससे भी कम, जितने में आप सक्षम हैं उतना ही हींग आप लेकर नहाने के पानी में डालकर नहाना शुरू कर दें। धन आने लगेगा, बरकत बढ़ जाएगी और कर्ज से भी मुक्ति मिलेगी। ये प्रयोग बहुत सिंपल है। कई बार होता है घर में इतने ज़्यादा निगेटिव एनर्जी होते हैं कि घर में बेवजह झगड़े, लड़ाई, वाद विवाद होते रहते हैं, या फिर कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि आपने कोई वस्तु कहीं रखी, वो कहीं और मिल रहा है। कभी-कभी आपको आभास होता है आपके पीछे कोई और है, या कभी ऐसा लगता है आप डर जाते हैं, अच्छी नींद नहीं आती, मन में बुरे ख्याल आते हैं। तो ऐसे में एक छोटा सा काम करें, क्या करेंगे, थोड़ा सा हींग ले लें। जितना आप हींग लीजिएगा उतना ही मात्रा में सब सामान लेना है। अब मान लेते हैं एक ग्राम आपने हींग लिया तो एक ग्राम कपूर ले लें। अब एक ग्राम काली मिर्च का पाउडर, यानी काली मिर्च ले लें, उसको कूट कर, ग्राम मतलब आपको वेट नहीं करना है, अंदाज से एक कागज़ पे रख लें, सब कुछ अलग-अलग। फिर सबको एक में मिला लें और उस पाउडर का छोटा-छोटा राई के बराबर, यानी जो सरसों होता है ना, उसके बराबर आप चूर्ण का जो है गोली बना लें। अब गोली कैसे बनाएंगे, देखिए उसमें थोड़ा सा घी मिला देंगे ना तो वो सब एक दूसरे से चिपक जाएगा। अब इसको अलग-अलग किसी आप कागज़ पे या फिर आप चाहें तो जो कैरी बैग होता है उस पे भी रख के रखेंगे तो वो आराम से हो जाएगा। अब इन गोलियों को सुबह और शाम दोनों वक्त जला दें। और ये प्रयोग कब करेंगे, शनिवार या मंगलवार के दिन।
आधा हिस्सा छोटे छोटे जो आपने गोली बनाया सुबह जला दीजिएगा, किसी भी चीज़ के सहारे जला सकते हैं, और शाम में दूसरा हिस्सा जला दीजिएगा। देखिएगा घर से नकारात्मक ऊर्जा चली जाएगी। कई बार आप खास काम से घर से निकलते हैं, खास प्रयोजन से, इंटरव्यू देने जाना है, ऑफिस जा रहे हैं, कोई बड़ा काम है, कोई आपको जैसे रिश्ता तय करने जा रहे हैं, होता है ना, आप चाहते हैं वो काम बन जाए, तब क्या करेंगे? तब थोड़ा सा हींग दाहिने हाथ में ले लें, चुटकी भर ले लीजिए दाहिने हाथ में, और फिर बोलिए श्रीं श्रीं। ये श्रीं क्या है? माँ लक्ष्मी का बीज मंत्र है। तो बोलिएगा श्रीं श्रीं, इस बोल के इस जो हींग है उसको मुंह में खा लें। इसके बाद घर से बाहर निकलें। जब आप घर से बाहर निकल जाइए तो पलट कर घर मत देखिएगा, आप जिस भी काम से जाएंगे वो काम आपका ज़रूर बन जाएगा। अब चूँकि हमने आपको अभी तक बताया कि कैसे आप तमाम परेशानियों से निकल सकते हैं, तमाम परेशानियों से बच सकते हैं। कई बार होता है आपके घर में लोग हैं, हंसते खेलते परिवार को नज़र लग जाती है, लगती है ना, क्योंकि अक्सर हर किसी के घर में होता है, आप कितना भी कुछ कर लो। अब बच्चे हैं, बाहर तो जाएंगे ही, खेलेंगे ही, अब नज़र लग गई, एक के बाद एक घर में बीमार पड़ने लगे, हर कोई परेशान है। तब एक छोटा सा काम करें, आपके घर में लहसुन होगा, लहसुन वही प्याज लहसुन, तो लहसुन आपको लेना है। अब लहसुन को कूच कर उसका एक दो बूंद अर्क यानी उसका रस निकाल लें। कूच के लहसुन को अगर आप किसी कपड़े के सहारे उसको गाड़ना चाहेंगे ना तो उसका अर्क निकल आएगा। अब इस अर्क में हींग डाल दें चुटकी भर और थोड़ा सा कपूर डाल दें। अब ये वाला जो है ना, हनुमान जी का मंत्र जप करते हुए ओम श्री हनुमते नमः, ओम श्री हनुमते नमः, इस मंत्र का जप करें। और ये जो अर्क है इसको आप, हालांकि ये बहुत गर्म तासीर का है इसलिए ज़्यादा कुछ नहीं करना आपको, जैसे कलाई है, आप अपनी कलाई में हल्का सा लगा लें, नियमित रूप से इसको लगाते रहें, स्टोर करके रखिएगा। इससे क्या होगा ना, ऊपरी नज़र बला दोष सब खत्म हो जाएगा और आप खुश रहने लगेंगे। क्योंकि आजकल के आधुनिक युग में खुशी सबसे महत्वपूर्ण वस्तु हो गई है, जो लगभग हर परिवार से गुम है। तो खुशियाँ आएंगी। अगर नौकरी वगैरह में समस्या ज़्यादा हो रही हो, आपको लगे कि जॉब मिल नहीं रही, या फिर जॉब है तो वहाँ बहुत सारे लोग आपके पीछे पड़े हैं, अभी कोरोना वायरस का वक्त है, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा हींग लेना है और अपने सर से लेकर पैर तक तीन बार, पाँच बार या सात बार उल्टा वार लें। इसके बाद आप इसको किसी चौराहे पे डाल दें। नौकरी में जो समस्या है वो समाप्त हो जाएगी। पीछे मुड़कर मत देखिएगा। यह प्रयोग भी आप किसी भी दिन वैसे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो नौकरी की बाधाएं समाप्त हो जाती है।
अब कई बार क्या होता है, लोग घर में खूब बीमार होते हैं, बड़े बुजुर्ग तो बीमार होते हैं, जवान जहान भी बीमार हो जाते हैं। अचानक से ठीक रहते हैं, फिर अचानक से बीमारियां परेशान करती है। तब एक छोटा सा काम करें, जो व्यक्ति बीमार हैं उनको जो पानी होता है ना, पीने का पानी, उसमें या फिर आपके उसमें क्या करेंगे ना, थोड़ा सा पानी ले लें, उसमें एक चुटकी हींग डाल दें और बोलिए कि सुबह सुबह सोकर उठने के बाद जब आप ब्रश करने के भी पहले, जब आप सुबह उठते हैं कुल्ला करते हैं ना, तो उसी समय इसी पानी से, हींग मिला हुआ पानी से कुल्ला करें। आप देखिएगा आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। अगर किसी ने, कहते हैं ना, बान मार दिया है, वो भी ठीक हो जाता है। बान मारना समझते हैं? आधा शरीर में कुछ ना कुछ ऐसी बीमारी लग जाती है कि वहाँ से फिर लगातार डॉक्टर के ही संपर्क में रहो जब तक कि उम्र आपकी यानी कि मृत्यु ना हो जाए। तो यहाँ पर परेशानी ज़्यादा बढ़ती है। तो इसीलिए ये प्रयोग कीजिएगा जब आपको जीवन मरण का प्रश्न आपको लगे तब। क्या करेंगे, एक बार फिर से सुन लें। पानी ले लें, पानी में एक चुटकी हींग डालें, इसी से कुल्ला करें सुबह सोकर उठने के बाद, आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। बहुत सिंपल है। अब नौकरी और व्यापार दोनों चलने के लिए क्या करेंगे, अभी तक हमने आपको अलग अलग बताया। चुटकी भर हींग अपने दाहिने हाथ में ले, श्रिंग श्रिंग बोले, हींग को खा लें और फिर आगे बढ़ जाएं। जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे वहीं सफलता मिलेगा। तो ये एक छोटा सा प्रयोग है, पर आप अगर चाहते हैं कामयाबी पाना तो इसका प्रयोग नियमित रूप से करें। तो हींग के फायदे बहुत हैं पर नुकसान बहुत कम है, इसीलिए अपने घर में हींग जरूर रखिए। हींग के प्रयोग से पति पत्नी के बीच जो दूरियां हैं वो भी समाप्त हो जाती है। अगर आपके बीच कोई तीसरा आ गया है तो उसको भी आप हटा सकते हैं, भगा सकते हैं। कैसे, उसके बारे में भी हम जानकारी आपको देंगे, अंत तक बने रहें। तो हींग एक ऐसी वस्तु है जिसका तांत्रिक प्रयोग भी है, ज्योतिषीय उपाय भी है, और अगर इसका सही तरीके से आप प्रयोग करते हैं तो यकीन मानिए जीवन खुशियों से भर जाता है। एक चुटकी हींग आपका लाइफ बदल सकता है। करके देखें, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है। अब सबसे अंत में एक खास उपाय, पति पत्नी में नहीं बनती, पति का दिल कहीं और लग गया, पति पत्नी का दिल कहीं और लग गया, अगर नहीं भी लगा तो एक दूसरे से अनबन है, एक एक को धोखा दे रहा है, कभी कभी दोनों ही एक दूसरे को धोखा देते हैं। अब भाई आप लोग एक दूसरे को धोखा देंगे तो आपके बच्चों का क्या होगा? बच्चे तो आपने लाया है, किसी और ने तो ला के दिया नहीं आपको। तो बच्चों के लिए सोचिए, अपनी ज़िंदगी जितना हो गया सो हो गया, ये विवाह के पहले सोचना था, ये मेरा फंडा है, लेकिन ये हर किसी का फंडा है भाई। तो ऐसे में आप चाहते हैं आपके रिश्ते बेहतर हो जाए, तब एक छोटा सा काम करें। पति पत्नी अगर एक दूसरे से नहीं बनते, एक दूसरे की बात नहीं मानते, तब पत्नी जो है क्या करेगी, रात में सोने के पहले पति के सिरहाने थोड़ी सी हींग रख दे, किसी कागज़ पे भी रख सकते हैं, और फिर पैर के पास थोड़ा सा काला नमक रख दे और अपने पति के बगल में एक मोर पंख रख दे। यानी आपको तीन वस्तु लेनी है, मोर पंख, हींग और काला नमक। किसी चीज़ में रखिएगा, कागज़ वगैरह में पुड़िया बनाकर, ताकि इधर उधर बिखरे नहीं।
ये जो आपने हींग रखा है तकिए के नीचे, पैर के नीचे जो आपने पैर के पास काला नमक रखा है, इसको आप घर से बाहर फेंक दें। जो मोर पंख है उसको आप संभाल के रखें। कम से कम तीन शनिवार या तीन मंगलवार लगातार कीजिएगा। देखिएगा आपका पति आपका ही होके रहेगा, आपकी पत्नी, आपकी जीवन साथी, आपका लव, आप रिलेशनशिप में है तो ये प्रयोग आपके लिए अचूक है और इसका प्रयोग करके देखें, प्रेम बढ़ेगा, टूटते हुए रिश्ते एक बार फिर से बिखरने से बच जाएँगे। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर।